दुनिया में इंसान को हर चीज बापिस मिल जाती है बस बीता हुआ समय जो है वो कभी भी बापिस नहीं मिलता इसलिए दोस्तों अभी वक्त है रेलबे एंडीपीसी रेलबे गुरूप डीगी वैकेंसी है जो इस्टुडेंट तयारी कर रहे हैं अभी वक्त है समझ जाओ त चैनल पर चलिए इस्टाट करते हैं दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि डेली वेसिस पर आपको डेली जॉप्स न्यूज जो होती है उसकी सीरीज प्रोवाइड कर वा रहा हूं ठीक है तो डेली वेसिस पर मैं आपको न्यूज लेकर कर आता हूं कि किस वेकेंसी का रिजल्ट आगिया है पौन सी नहीं वेकेंसी आई हैं तो सारा कुछ मैं आपको वीडियो में बताता हूं तो पहनी न्यूज जो आपकी निकल कर आ रही है वो निकल कर यह आ रही है यूपी हैसी कममाइंड डेफैंस सर्वेस जी हैं दोस्तों यूपी हैसी सीडियास के जो फॉर्म है वो आ चुके हैं इसकी जो आपकी लांच डेट है वो आपकी आठ जुलाई बारह जून से फॉर्म इस्टार्ट हो चुके हैं जिन्होंने ग्रिज्वेशन करा हैं तो वो इस फॉर्म को एपलाई कर सकते हैं एज का जो क्राइटेरिया वह आपका 20 से 24 साल अगर की एज 20 से 24 साल के अंदर हैं तो आप UPS CDS के फॉर्म जो हैं वो एपलाई कर सकते हैं जन्नल और OPC केटागरी के लिए जो फी रखी गई है 200 रुपे बाकी अधर केटागरी के लिए फीज जो है वह आपकी जीरो तो अगर आप लोग इच्छों के हैं तो इसके फॉर्म चुके हैं लेकिन इस वेकेंसी के जो खासियत है यह वेकेंसी ओनली ओन फीमेल के लिए है जिया दोस्तों जिन्होंने बीएस सी नरसिंग से किया हुगा है तो आप लोग इस फॉर्म को एपलाई कर सकते हैं मैक्जीम में जूर रखी गया यह वो रखी गया यह आपकी 35 और मेंनीम में इसका जो कुछ भी नहीं है अगर आप बीएस सी नरसिंग से करे हुए हैं और फीमेल है तो आप इस फॉर्म को एपलाई कर सकते हैं एपलाई को करके देखी लो क्योंकि इसकी जनर्रल केटगरी और सभी के लिए जो फीस है वो है जीरो रुपीस तो इसलिए कि आपके आर-पी-फ क्वंस्टेविन कि जो आपके फिजीकल एडमिकारण है वो आ चुके हैं अब आप सोच रहे होंगे कि यह तो आपके काफी पहले आ चुके थीहां दोस्तों लेकिन गुरूप ए के जो आपके एडमिकारण है वो आचुके है आर-पी-एफ रैल्वे है आपकी नेक्श्ट न्यूज अगर हम बात करें तो यू-पी जेल वाटर की जो आपके exam date वो कब है तो दोस्तों अगर हम you be jailwater की exam date की बात करें तो देखो अभी official notification कुछ भी नहीं है क्योंकि देली पूछता है इसलिए मुझे बताना पड़ता है तो यूपी पुलिस जेल वोटर की जो आपकी डेट है वो हो सकता है कि जुलाइब में इसका एक्जाम हो जाए और सबसे बड़ी जो आपकी निकल गया रही है पंदरा जून जीहां दोस्तों हो सकता है कि यूपी ट्रबल सी व की बर्दी बोट के पास और भी अधर काम होते हैं तो इसलिए दोस्तों काफी तो टाइम हो गया आला कि रिजल आ जाना चाहिए था तो रिजल जो है वो सकता है कि पंदरा कि उनको आने के पूरी पूरी संबाव ना है यूपी ट्रपल सी वीडियो का ठीक है तो दोस्तों फिलाल सिर्फ इतनी ही नियूस थी जितनी मैंने आपको बता दी जो फो माप अपलाई करना चाहते हैं तो मैं स्क्रीन के सारी डिटेल्स प्रोवैड कर वातूंगा तो आप लोग वोंभी अपलाई कर सकते हैं तो दोस्तों की वीडियो में सिर्फ पसंद आए तो प्लीज साथ मेरे चैनल को सबस्क्राइब पर ना बुलें क्योंकि मैं रोज़न ऐसी तरह की वीडियो जाप लोग लिए लाता रहता हूं नमस्ता दोस्तों जै हिंद जै भारत